Hi friends, welcome back to my channel और मैं हूँ Bharti. तो मैंने कल एक नई सेटिंग की है मतलब कि कुछ प्लांट्स मैंने इधर उधर करके रखे हैं। तो रोज़ कुछ ना कुछ नया जो है गार्डन में होता रहता है। तो आजकल जो कुछ सकुलेंट प्लांट हैं और वैसे भी जो दूसरे प्लांट हैं, क्योंकि मैं घर पे गई थी तो पीछे से सारे प्लांट्स जो हैं लगभग ख़राब हो चुके थे और अभी मुझे आए हुए लगभग दो महीने तो हो चुके हैं। और अभी इनकी जो ग्रोथ है वो मैं आज शेयर कर रही हूँ। कुछ ऐसे सकुलेंट प्लांट हैं जो काफ़ी अच्छे ग्रो कर रहे हैं और कुछ जो मैंने कटिंग लगाई थी वो भी चल पड़े हैं। तो यहाँ पे मेरे पास आयरन के दो कंटेनर थे, उनके ढक्कन थे तो इनको भी मैंने फेंका नहीं है, इसमें भी होल करके थोड़ी मिट्टी डाल के ये दोनों ही सेडम की जो वैरायटीज़ हैं वो लगा दी हैं। ये मेरे गार्डन में काफ़ी जगह पे है, लेकिन ऐसे ये प्लांट्स हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी से भी ग्रो होते हैं और हार्डी भी हैं और चलते रहते हैं हर मौसम में, तो इसीलिए मैंने इनमें ये लगा दिए हैं। और यहाँ पर एक जो कॉर्नर है, यहाँ पे मैंने कुछ अपने सकुलेंट प्लांट रखे हैं, कुछ कटिंग भी लगाई है, कुछ चल पड़ी है और कुछ जो है ऐसे प्लांट्स हैं जो मेरे काफ़ी टाइम के हैं और अच्छे से चल रहे हैं, जैसे कि ये टाइगर जॉ करके कैक्टस प्लांट है शायद। और यहाँ पर भी ऊपर हैंगिंग बास्केट है, इनमें मैंने और मिट्टी डाल दी थी जो राख वाली मिट्टी है। और जो Succulents हैं उनकी ग्रोथ तो बहुत अच्छी हो रही है, जैसे ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है, ये सारे ही जितने प्लांटर्स में लगा हुआ है लगभग सभी में इसकी ग्रोथ जो है अच्छी चल रही है। और ये है baby tear sorry string of tears, जो कि काफ़ी मोटे मोटे इसके लीव्स हो रहे हैं। और यहाँ पर है ये एक बिगोनिया का प्लांट, इसकी इसका नाम शायद ब्लैक ब्यूटी है, अब मैं श्योर नहीं हूँ। तो ये भी बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है, लेकिन इसके जो लीव्स हैं इस तरह से मुड़ रहे हैं, पता नहीं क्या रीज़न है। जो पुराने वाले हैं, नए बिल्कुल ठीक है। तो पहले मुझे लगा था कि शायद मैं पानी कम देती हूँ, तो मैंने पानी भी दो तीन दिन से ठीक दे रही हूँ, फिर भी ठीक नहीं हुए हैं। और इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। ये इतना हार्डी प्लांट है, इसकी जो कटिंग है वो भी चल जाती है, लेकिन ये है कि इसकी जो कटिंग है स्टेम टूटती रहती है थोड़ा सा, अगर इधर उस इधर इधर उधर इसको मूव करते हैं तो। और उसके बाद ये कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनको मैंने अभी रिपोर्ट किया है। और ये कोलियस की वैरायटी है जो लकीली बच गई है मेरे पास, नहीं तो लगभग सारे ही कोलियस ख़राब हो चुके हैं। ये स्नेक कैक्टस प्लांट है, ये मैंने कटिंग ली थी छोटी सी, और अभी जैसे समर आएंगी तो ये और ग्रो करेगा। लास्ट समर में भी ये थोड़ा सा ग्रो किया था, लेकिन अभी विंटर में इनकी ग्रोथ थोड़ी सी स्लो हो जाती है, तो अभी सीज़न आने पे अच्छी ग्रोथ होगी। और यहाँ पे ये जितने भी प्लांट्स हैं ये सब अच्छे चल रहे हैं। और ये मैंने एक बेबी नेकलेस का एक सकुलेंट प्लांट है जो मैंने अलग किया है, एक कटिंग मैंने इसमें इसकी ग्रो कर दी है, कटिंग नहीं है इसकी, विद रूट्स ही है। तो एक स्टेम इधर मैंने लगा दिया है छोटे से ग्लास में, और दूसरा है ये स्वीडिश आईवी, इसकी भी मैंने काफ़ी देर से कटिंग लगाई हुई है और ये भी आजकल काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है। और और भी यहाँ पर जितने सारे प्लांट्स अच्छे चल रहे हैं। नीचे ये मैंने एक स्टैंड बनाया था, उसके नीचे ये कुछ स्पेस जो बच्ची है, यहाँ पर मैंने छोटे छोटे पॉट्स रख दिए हैं और ये है एक सकुलेंट प्लांट लिथोप्स करके इसका नाम है और ये पता नहीं मुझे इसका फ्लावर है या इसकी ब्रांच है या क्या है, कुछ समझ नहीं आ रहा। इसको टच करती हूँ तो ऐसे लग रहा है कि जैसे ये ख़राब हो रहा है, लेकिन ग्रोथ फिर भी इसकी अच्छी चल रही है और मैं कंफ्यूज हूँ। और यहाँ पर है ये ऑरस्टेकी का, ये भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। इसकी भी मैंने कटिंग जो है लगानी है इधर उधर, लेकिन अभी इसके प्लांट्स जो हैं बेबी प्लांट काफ़ी छोटे हैं। और ये पीछे तीन चार पॉट्स एक जैसे हैं जिसमें मैंने अलग अलग सकुलेंट लगाए हैं। और एक ये कुछ दिन, कुछ टाइम पहले मैं लेकर आई थी जो ट्रे है, उसमें मैंने का जो प्लांट्स लगाए थे वो भी चल पड़े हैं। और ये भी एक सकुलेंट प्लांट ही है। अभी मैं श्योर नहीं हूँ कि ये गोस्ट प्लांट है या कौन सी वैरायटी है। इसकी भी काफ़ी अच्छी रूट्स आ गई हैं। और यहाँ पर भी जो ये एक प्लांटर जो है मैंने दो तैयार किए हैं आज। इसमें मैंने एचिवेरिया और एक ये क्रेसुला की वैरायटी जो है प्लांट की वो लगाई है। तो काफ़ी ये अच्छा लग रहा है देखने में। तो बॉटल्स में फेंक देती थी, अभी मैं सोच रही हूँ कि इसी तरह से कुछ छोटी छोटी सी कटिंग लगा के जो है रखा जाए गार्डन में। और ये जो पीछे है स्ट्रिंग ऑफ़ हार्ट्स, ये रात को सपने में मेरे ऐसा प्लांट भर गया था पूरा, जैसे काफ़ी हैवी ग्रोथ थी। तो ऐसे सपने में रियल लगता है कि सच में शायद इतनी अच्छी ग्रोथ हो गई होगी। तो सुबह उठ के देखा तो ये उतने का उतना ही था, क्योंकि हम जो चीज़ सोचते हैं वही सपने में आ जाती है। तो सुबह उठ के देखा तो बिल्कुल ये छोटा सा ही था। और इस तरह से ये कुछ यहाँ पे अभी सेटिंग मैंने की है, लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा क्योंकि प्लांटर्स ज़्यादा हो रहे हैं। और ऐसी है कि बात मैं इनको छोड़ भी नहीं सकती अभी मल्टीप्लाई करना, तो देख देख के ऐसे एक मन करता है कि इसको भी लगा लो और इसको भी लगा लो। अभी जो है देखने में जो इनकी ग्रोथ हो रही है काफ़ी अच्छी हो रही है। कुछ मैंने ये प्याज भी लगाए हैं, ये भी बहुत अच्छे लगते हैं ग्रीन ग्रीन से, जब ये लंबे लंबे से हो जाते हैं भरे भरे से, काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और यहाँ पर जो बॉटल प्लांटर्स हैं इनमें भी अच्छी ग्रोथ हो रही है प्लांट्स की। और ये ऊपर जो है इनके भी ग्रोथ अच्छी हो रही है। और यहाँ कॉर्नर पे मैंने सारे बड़े बड़े और जो ब्लैक कलर के मेरे पॉट्स थे बड़े बड़े वो मैंने रख दिए हैं एक साथ। तो यहाँ से कुछ और भी निकाला है, उसकी वजह से जो प्लांटर्स हैं इधर उधर एडजस्ट करने पड़ रहे हैं। और जो स्ट्रिंग ऑफ़ बनाना है ये तो बहुत खूबसूरती से आजकल हो रहा है। तो पहले ये मेरे पास यहाँ पे हो नहीं रहा था क्योंकि इसको एक फंगस सी लग गई थी, तो फिर उसके बाद मैंने इसकी कुछ कटिंग्स अलग करके लगाई, अभी हो गई हैं। और ये जैस्मिन की वैरायटी है, ये भी बहुत मतलब कि अच्छी हो रही है ग्रोथ इसकी। और आगे मुझे लगता है कि ये बुशी हो जाएगा क्योंकि समर का प्लांट है ये।
और इस तरह से कुछ ये मेरे जो प्लांट्स हैं अभी नज़र आ रहे हैं। ग्रोथ इनकी काफ़ी अच्छी हो गई है और देखने में भी अभी गार्डन जो है हरा भरा सा और भरा भरा सा अच्छा लगता है, नहीं तो पहले खाली खाली से पॉट्स थे। और ये जो ऊपर कॉर्नर पे थे, मैंने एक और सेटिंग की थी लेकिन वो अच्छी नहीं लगी, फिर मैंने हटा दिए। और अलाइसम और ये जो वर्बीना है, ये भी काफ़ी खूबसूरती से बढ़ रहे हैं। वर्बीना के तो और भी अच्छे ज़्यादा फूल आ गए हैं, पूरी पॉट जो है भरने वाला है। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अच्छी लगी तो लाइक करना, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए।